Ebola इतना खतरनाक क्यों है? एक virus हमारी body की बहुत ही कॉम्प्लेक्स डिफेंस सिस्टम को इतनी जल्दी और इतनी प्रभावी ढंग से कैसे प्रभावित कर सकता है? तो आइए समझते हैं। ये बात है साल 1976 की, गर्मी का मौसम, सेंट्रल africa के शहर, दो बड़े शहर, जिसमें अचानक रहस्यमयी महामारी ने दस्तक दी, जिससे कई लोग बीमार पड़े। ज़्यादातर बीमार लोगों की मौत हो गई। ये पूरी तरह से एक नया रोग था, जिसका नाम था Ebola. ये Ebola नदी के नाम पर रखा गया। इसमें येलो फीवर या डेंगू की तरह लक्षण दिखते हैं, जो कि Ebola virus के कारण होता है। इसके कारण होने वाला हिमोरेजिक फीवर बहुत ही गंभीर होता है। यह immune system की सेल पर हमला करने और इसकी रिस्पॉन्सेज को बेअसर करने से शुरू होता है, फिर इसके बाद virus पूरे शरीर में फैल जाता है। Symptoms. Ebola virus के कांटेक्ट में आने से body में कुछ Symptoms दिखते हैं। ये Symptoms दो से बीस दिनों के बाद कहीं भी उच्च तापमान, दर्द और गले में खराश जैसे शुरुआती लक्षण एक फ्लू के समान होते हैं, लेकिन जल्दी से उल्टी, रैशेस और दस्त में बदल जाते हैं। और जैसे जैसे ही ये virus फैलता है, यह लिम्फ नोड और महत्वपूर्ण अंगों जैसे कि किडनी और लीवर पर अटैक करता है, जिससे वे काम करना बंद कर देते हैं। लेकिन यह virus ही नहीं है जो Ebola पीड़ितों को मारता है। इसके बजाय immune system, जिसे साइटोकाइन स्टॉर्म के रूप में जाना जाता है, ये immune system का एक एक्सप्लोजन जो ब्लड वेसल को नुकसान पहुंचाता है, जिससे दोनों आंतरिक और बाहरी ब्लीडिंग होती है। पहले सिम्टम के 6 से 16 दिनों के भीतर अत्यधिक फ्लूइड लॉस बहुत घातक हो सकती है। हालांकि प्रॉपर केयर और रिहाइड्रेशन थेरेपी रोगियों के मृत्यु दर को काफ़ी कम कर सकती है। सौभाग्य से Ebola अत्यधिक वायरुलेंट है। Ebola कोरोना virus की तरह उतनी तेजी से नहीं फैलता। हमारे मन में सवाल ये उठता है कि Ebola इतना खतरनाक क्यों है? एक virus हमारी body की बहुत ही कॉम्प्लेक्स डिफेंस सिस्टम को इतनी जल्दी और इतनी प्रभावी ढंग से कैसे प्रभावित कर सकता है? तो आइए समझते हैं Ebola क्या करता है। Ebola एक virus है। Virus बहुत ही छोटी चीज़ है, थोड़ा सा आरएनए या डीएनए और कुछ प्रोटीन, जिसके पास अपने आप कुछ करने की कैपेसिटी नहीं है और यह केवल सेल को इन्फेक्ट करके जीवित रहता है और बढ़ता है। और इससे बचने के लिए हमारे पास immune system है। तो होता यह है कि आमतौर पर डेंड्राइटिक सेल, ये एंटीवायरस सेल, सपोर्ट सेल और एंटीबॉडी फैक्ट्री, इनकी एक आर्मी तैयार करती है जो गार्ड सेल के साथ मिलकर काम करती है और कुछ ही दिनों में इन्फेक्शन को मिटा देती है। लेकिन जब Ebola हमला करता है तो ये सीधे immune system पे हमला करता है। डेंड्राइटिक सेल immune system का दिमाग होता है। Ebola virus सेल ट्रांसपोर्ट के लिए रिसेप्टर में बंद कर एक वृक्ष के समान डेंड्राइटिक सेल में एंटर करता है। ये अंदर पहुंचकर बाद में इसके अंदर अपनी जेनेटिक मटेरियल, न्यूक्लियोप्रोटीन और एंजाइम इनको रिलीज करता है। मतलब ये सेल को काबू कर लेता है, सेल के प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म को बेकार कर देता है।
और इसे अपने हिसाब से तैयार करता है। सेल अब एक virus बनाने वाली मशीन बन गया है और Ebola virus बनाने के लिए अपने रिसोर्स का यूज़ करता है। एक बार जब सेल खराब हो जाती है तो ये सेल मेम्ब्रेन को फाड़ कर और लाखों virus टिश्यूज में निकल जाते हैं। Virus न केवल स्पेशलाइज्ड और एंटीवायरस फोर्सेस को एक्टिवेट करके डेंड्राइटिक सेल को रोकता है, यह उन्हें सिग्नल प्रोटीन भेजने में हेरफेर करता है, जो स्पेशलाइज्ड सेल को अपने स्वयं के जीवन को समय से पहले समाप्त करने के लिए प्रेरित करता है, मतलब सेल सुसाइड। तो immune system गंभीर रूप से बाधित है और रिएक्ट करने में असमर्थ है। जब virus तेजी से खुद को मल्टीप्लाई करता है, जिसकी संख्या हम अरबों में बात कर रहे हैं, जिन्हें हम इन्फेक्टेड सेल कहते हैं, ये इन्फेक्ट हो जाते हैं और बीमारी को फैलने से रोकने के पहले ही मर जाते हैं। उसी समय Ebola शरीर के मैक्रोफाज और मोनोसाइट्स की गार्ड सेल को इन्फेक्ट करता है। न केवल उनके बचाव को नाकाम करता है, बल्कि यह सेल को सिग्नल देने के लिए कुछ हेरफेर भी करता है, जिससे ब्लड वेसल को शरीर तक तरल पदार्थ छोड़ने के लिए कहा जाता है। न्यूट्रोफिल्स ब्लड वेसल को अधिक फ्लूइड छोड़ने का संकेत देते हैं, जिससे इंटरनल ब्लीडिंग होता है। Ebola फिर बॉडी में लीवर पर हमला करता है, virus को लीवर में एंटर कराता है और यह जल्दी से लीवर की सेल को मारना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से इंटरनल ब्लीडिंग और ऑर्गन फेलियर होता है। और ये सभी चीज़ें एक ही समय पर चल रही हैं। एक जगह में इसकी एक इंसिडेंट से काफ़ी प्रॉब्लम होगी, लेकिन अब ये हर जगह एक साथ होने लगी हैं। Virus के खिलाफ काम करने वाले इन्फेक्शन को संभालने के लिए immune system के सभी मैकेनिज्म अब आपके बॉडी के खिलाफ काम कर रहे हैं। Virus फैलता और फैलता रहता है और अंत में शरीर की अधिक से अधिक सेल को इन्फेक्ट करना शुरू कर देता है, जबकि शरीर जीवित रहने के लिए बिना सोचे लड़ाई करता है। immune system को चालू करने के लिए एक हताश अंतिम प्रयास में एक साइटोकाइन स्टॉर्म शुरू होता है, अ कामिकाजे अटैक, जिसमें immune system अपने पूरे हथियारों को लॉन्च करता है। यह virus को नुकसान पहुंचाता है, लेकिन उतना ही नुकसान बॉडी पर होता है, विशेष रूप से ब्लड वेसल में। immune system जितना हेल्दी होती है, वह खुद को उतना ही अधिक नुकसान पहुंचा सकती है। करंटली 10 में से 6 लोगों की Ebola की वजह से मौत हो जाती है। आफ्टर transmission, छोटे छोटे पार्टिकल के माध्यम से फैलने वाले virus के अपोजिट Ebola केवल शारीरिक बॉडी फ्लूइड जैसे लार, खून, बलगम, उल्टी या मल में मौजूद होता है। फैलने के लिए इन्हें एक इन्फेक्टेड पर्सन व्यक्ति से आंख, मुंह या नाक जैसे रास्ते से दूसरे के शरीर में जाता है और उन्हें इन्फेक्ट करता है। Ebola को कई घंटों तक सतहों पर जीवित रहने के लिए बताया गया है और छींकने या खांसने के माध्यम से ये फैलते हैं। लगभग सभी ज्ञात मामलों में गंभीर रूप से बीमार लोगों के सीधे संपर्क, जिसमें मेडिकल वर्कर, उनके रिलेटिव, इन सभी को बड़ा खतरा होता है। Ebola के भयानक प्रभावों के बावजूद मलेरिया या यहाँ तक कि इन्फ्लुएंजा जैसे कॉमन इन्फेक्शंस की तुलना में बहुत ही कम घातक रहा है। Ebola से इन्फेक्टेड होने का एकमात्र तरीका यह है कि आप किसी ऐसे व्यक्ति के शरीर के फ्लूइड के कांटेक्ट में आ जाए जो Ebola virus से इन्फेक्टेड है।
Ebola ने जून 2014 में सिर्फ 5000 लोगों की जान ली है, जबकि नॉर्मल फ्लू हर साल 5 लाख लोगों को मारता है। मलेरिया हर साल 10 लाख मौतों के कारण बनता है। जहां Ebola का प्रकोप है वहां मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर उतना अच्छा नहीं है, जो बीमारी को फैलने के लिए ज़्यादा बढ़ावा देता है। Ebola को रोकने के लिए एकमात्र इफेक्टिव समाधान आइसोलेशन, सैनिटेशन और इंफॉर्मेशन है।
आई होप कि आपने इस लेसन को एंजॉय किया है। यदि आपको इससे बेनिफिट हुआ है तो प्लीज़ हमें ऐसे लेसन को ईजी अवेलेबल और फ्री बनाने के लिए सपोर्ट करें। चलो vaarchanam को यूनिवर्सल बनाएं जो सभी के लिए अवेलेबल हो सके। आने वाले और अनजान रोगों से हमें जागरूक और सतर्क करेगा, जो सभी हेल्थ केयर और हमारे समाज को बेहतर करने में मदद करेगा। ऐसे ही टॉपिक को इजीली समझने के लिए अगर आपने इस चैनल को पहले सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। ये वीडियो देखने के लिए thanks. I hope to see you next time.